हेलो नमस्ते सस्राकाल आदाब मैं हूँ आपकी होस्टन दोस्त हुन्जा सादिर और आप सभी का स्वागत करते हूँ, हमारे शोग जीवन रेखा हमें दोस्तों एक कहावत है, मेरे ही हातों पर लिखी है तकदीर मेरी और मेरी ही तकदीर मेरे बस में नहीं अरे भाई बस में होगी भी कैसे हमने कभी इन लकीरों की अवाज सुनी ही नहीं मेरी पड़ोसन का गरती है कि ये जो लकीरे होती है न ये उस मुपट पत्नी की तना होती है जो कुछ ना कुछ, कुछ ना कुछ कहती रहती है लेकिन इंसान उस बेशरम पती के तना होता है जो इसको अपने बस में काबु में, मुठी में बंद करके रखना चाता है तो इस शों में हम लोग जानेंगे लकीर की जुबानी बॉलिवुट सितारों की अंसुनी कहानिया बॉलिवुट के वो सितारे जो भारी भरकम डायलोग्स बोलके हमारी जिन्दगी को दिशा देते उनकी असल दशा क्या है? सितारों के सितारे गर्दिश में हैं या उनके वश में? गई भैस पानी में, उनकी भैस पानी से बाहर आती है, या फिक पानी में ही जुगाली करती रहती है, ये सब जानेंगे हम अपने शो में, तो आईए बुलाते हैं जानी माने आस्ट्रोलॉजर, डॉक्टर जोती माने जी को, डॉक्टर जोती, वेलकम टू आशो, बहुत स्व आज मैं अपनी फेवरिट स्टार का भविष्य और उनका भूठ चानने के लिए बहुत बेकरा लूँ, तो आप पताएंगे मुझे, बिलकुल, किसका भविष्य जानना चाहती हैं, बरेली के बार में तो आपने सुना होगा, बरेली की दो चीजे बहुत फेमिस हैं, एक त चिरारे, बरेली के बाजार में, सुना ही होगा अपने गाना, तो आज, बरेली के एक ऐसी हस्ती, जिन्नोंने पूरी दुनिया में बरेली का नाम रोशन किया, बॉलिवुड में वो आई, और नोंने दिलो पे राज किया, एक ऐसी देसी गर्ल, जिन्ने विदेशी पसंद है, जी हां, मैं बात कर रही हूँ, तो मोस्सेंसेशनल प्रयांका छोपडा है तो उनके भविश्य और उनके भूत के बारे में हमें कुछ बताईए जे, देखे, अभी मैंने उनकी कुंडली खोली है, तो इसमें मिथुन लगना चल रहा है, मतलब मिथुन रासी की है, ये मिथुन लगन में, रासी इनकी कन्या आ रही है, ठीक है, और इनका शुक्र जो है, वो पराक्रम स्थान का है, और साथ में चंदर और सूरिय उनको होता है, ठीक है, तो उसे हिसाब से इनोंने इनके जो कुंडली में जो में गर जो अच्छे पारफुल मुझे दिख रहा है, वो शुक्र, शुक्र है सिंग रासी का, याने ये जो प्रियंका चोप्रा है, बहुत ज़्यादा डेरिंग फुल, बहुत डैशिंग और बहुत विल पाउर वाली लड़की है, तो उसी हिसाब से ये जो शुक्र है उनका, उस हिसाब से है, अब इनने जो स्टार्टिंग से इनको कला के बारे में बहुत ज़्यादा प्यार था, उसके बाद में ये जब 24 साल की थी, तो थोड़ा सा घर में भी चलता रहा, ये वो नहीं ह आया, फिर 24 साल के बाद में इनको काफी फिल्में मिली और काफी लोगों का उनको साथ मिला, क्योंकि गुरू भी उनका तुलारासी का पढ़ता है, और वो जो उसका कारक शुक्र है, वो पराकरम का है, तो उस हिसाब से वो अभी 36 साल तक, अभी 36 उनकी एज हो रही है, तो बस अभी उनकी शुरुआत हो रही है, आप पूरे बेकरे हर्चन, जब वो आई थी, विस वर्ल के बाद, तो ये था बेसिकली करियर अपवर्ट फेस, अभी थोड़ा लव लाइन परसनल लव लाइन तो अभी जैसे ये 36 के बाद क्रॉस हो रही है, तो मंगल से मिल रह है, शुक्र, तो अभी उनका जो मन है, जो मानसिक्ता है, वो उनकी शादी के लिए हो रहा है, और लाब का कारक भी मंगल बना हुआ है, और उसके बाद में छटे भाव का भी कारक, और छटे भाव का कारक जो उसका सब्तम भाव है, वो अबरॉड है, अच्छा, तो मतलब जी तो अबरॉड होने के वज़े से और उसका भी कारक जो है, उसके बाद में अभी जैसे थर्टी सेवन में आ रही है, तो थर्टी सेवन में इसका शादी की लाइफ तक तो चलने वाला है, चलेगा भी अब फोटी एड तक उसका बहुत ज़ादा आना-जाना अबरॉड म चलने वाला है, ये मुझे दिख रहा है, और उसके बाद में, जैसे ही थर्टी सेवन के बाद थर्टी एट में जैसे ही इसकी इंटरी होती है, याने की थर्टी सेवन, उनका चल रहा है क्योंकि अभी उनका रहु ने है तो अभी उनके लाइफ में जो चोटी उमर का जो लड़का है तो ठीक है अभी वो भी लड़का कैसा है चंद्र सूर्य शनी बुद्र चारो ग्रह एक साथ बने हुए है तो इसमें प्रॉब्लम यह कि शनी चंद्र का विश्योग बन रहा है और साथ में सूर्य बुद्र का बुदादित्य योग भी बन रहा है लेकिन इसके इसाब से जो संद्र है याई उस से चोटा है उम्मर में छोटा है कि शनी के वज़े से शनी किसका होता है कर्म का कार्म फिक है तो उसके वज़े से कुछ तो उस लड़के से इसके साथ में कुछ प्रॉब्लम्स आने वाली है क्यूंकि करियर में होता यह लोग क्या होते है करीयर से zından हो गए अपनी परसनल लाइफ को जादा बहतर हां लेकिन उनके परसनल लाइफ में मुझे इतना सही नजर नहीं आ रहा है विए उनका सब्तमबाव में केतु है लगनेश है वो अपने तरफ से पूरे अच्छे तरीके से रहने के कोशिश तो करेगी लेकिन सामने वाला भी व यह पबलिसिटी स्टंट था फिल्म के लिए या फिर सच है उनकी जीवन रिखा क्या करते है aspects देखिए अभी जो मैं देख रही हूं तो अभी मैंने कुछ देर पहले आपको यह बताया था कि यह जो 36 के बाद में उनकी लाइफ में कोई लड़का अभी जो आप देख रहे हैं जहां तो अभी प्रस्नल लाइफ है लेकिन वह बहुत ज़ा प्रोफेशनल भी है वह प्रोफेशनल लाइफ में भी रहना चाहती है अभी प्रस्नल लाइफ में भी रहना चाहती है तो अभी प्रष्न कुण लिसे थो यह बता रही है कि वह बहुत ज़ा प्रोफेशनल है तो उसलिए वह अपना कांबी अपने जगे करती Рही और अपनी प्रस्नल लाइफ भी जीते रहेगी उसके उपर डिपेंड है वह चाह कि उनका 18 साथ 1982 बता रहा है तो उसके हिसाब से मंगल के तू शनी चंद्र की यूति उनकी कुंडली में मुझे दीख रहा है तो इसमें क्या है कि उनका इसके पहले भी जो बैक मैंने देखा होगा कि उनके लाइफ में काफी सारे काफी सारे लब अफेर्स ते लेकिन वो डिस सब्सक्राइब है तो आगे भी उनके साथ ऐसे होने वाला है तो अभी मुझे दू लंगता वो यूस्ट वो चुकि है तो वो तो प्रोफेशनल लेडीज है वो ऐसी कोई वो बात नहीं है वो अपना रास्ता बदल देगी दूसरा कुछ नहीं हो सकता है तो माफ करे या ना सेवन के बाद 38 में उनके लाइफ में काफी डिस्टरबंस मुझे नजर आ रहे हैं प्रयांका के बॉइफ्रेंट गिर्गीट के रंग की तना बदलते रहते तो पर या प्रका की कुडली में कोई दोश है क्या कहता है आपका जोतिश शात्र देंगी इसमें मैं यह देख र रही है इनका बुद्ध जो है चंद्रा सूर्य शनी के साथ में मतलब उनका जो इंटरनल इमोशनल जो लाइफस्टाइल है वो एक दूसरे से न मिलने के कारण वो अच्छा अलग हो जाती है और शनी कि मैच नहीं हो पाता किसी से तो थोड़े के टाइम में ब्रेक हाँ और इ लेकिन जो आपना आप हमारी जो लाइफस्टाइल होती है या हमारा एक मुकाम जाते हां जो प्रोफेशनल लेवल है वो बाद में नहीं मिल सकता है तो यह यह प्रोफेशनल लोगों की बात होती है तो उसके हिसाब से भी है और प्लस जिनके अंदर भी यह कुंडली का भी दोश है कि उनके लाइफ में काफी सारे लोग मतलब उने मिलेगा प्राइब थोड़ा टाइम लगेगा शायद नहीं उनके कुंडली में सच्छा प्यार करने वाला नहीं है प्रियांका की लाइफ में बॉल सिंग तो निक जोन इस टिकेंगे क्या वो लाइफ टाइम साथ देंगे या फिर वो भी धागा देंगे क्या कहते हैं उनकी जीवन नहीं देखे इस हिसाब से यह बुद्ध अभी मैंने अभी अभी प्रशना उत्तर दिया है फिर भी मैं बताती हूं कि वह भी ज्यादा बहुत प्रफेशनल एक स्टेज में है यह भी बहुत प्रफेशनल एक स्टेज पर और दूसरी बात क्या है कि दोनों की मुचल अंडरस्टांडिंग बहुत जरूरी होती है अभी यह जो लड़का है थोड़ा सा उसमें बच्पोनामी बोल सकते वह भी है तो वह थोड़ा सा उस टाइप का भी है और अभी वह सोचनी समझनी के शक्ति होती है यह अभी थाड़ खाली जोश है मेरे नजर में यहां जो दिख रहा है मुझे तो जोश में ही सब कुछ चल रहा है लेकिन एक बार एक प्रोफेशनल लाइफ जहां पर आती है एक स्टेज आती है वहां पर कोई भी प्रसनल यह जो एमोशनल लाइफ है यह अंडरस्टांड है वह सब खतम होते हुए नजर आ रही है मुझे अपने स्टेज करियर स्टेज के एक ऐसे पड़ाव में जहां वह बहुत थे मैसे करोड़ों दिल की जान है वह लोग उन पे मतलब निचावर करते हैं अपनी जान प्रयांका तो आप जानती है तो यह यह है कि जहां पर प् जय है वाव इसे बताएंगा राण वाल वाल राण पताएगा अ संड्र जी यूद यह ओसे आने कर देता है आप मेरे देर राज चाहलिश कर दोडागी कि अजया समय देर के जल्टी जम पूलाउ आम चपरा बुली चैन्दी जी अच्छी मेरी फ्रेंज मुझे प्यार से प्यांका जोपरा भी कहती है प्यांका जोपरा किस आजल से उधी? एक मेरा पहला बॉइफरीन असीन, तूसरा बॉइफरीन अक्षे, और तीसरा बॉइफरीन लास्थ, जॉइफरीन And I do feel that. Because my child is like that. Okay. क्या क्याना चाहेंगी जूती जी? अच्छा आपका बड़र बताये? It's 9th September 1992 और आपके बॉइफरीन का? उनका 8th September 1994 चोटे हैं आपके बॉइफरीन आपसे? यह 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 जी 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 तो आप क्या पुछना चाहरे हैं बॉइफरीन के बारे में? पहले तुमें यह जाना चाहती हूँ कि क्या मेरी जीवन रेखा भी प्रियांका जोब्रा जैसी है? और बॉइफरीन के साथ मेरा आखरी बॉइफरीन ठीके गा यहां फिर मैं नेक्स डूलू? देखिए आपका नमबर 9 आ रहा है उनका 8 तो शनी मंगल की यूती है तो हमेशा ही आप दोनों में जगड़े वगर होते रहेंगे और दूसरी बात है इनका मंगल और राहू की यूती होने की वज़े से उनको हिल्थ प्रॉब्लम्स मुझे काखी नजर आ रहे हैं जैसे राहू सरका कारक है और मंगल भी तो इसकी साथ से उनकी ब्लेड कोट होना या जैसे होते हैं बहुत हाई ट्रेंपरेचर होना जैसे फुंसिया वगरे आना इस तरीके से और दूसरी बात उनके पेड के तकलिफे मुझे ज्यादा दिख रही है जैसे किड्नी किड्नी स्टोंस वगरा है और कैंसर भी होने के चांसर मुझे लास्ट ये आने वाला जो साल है उसमें मुझे नजर आ रहा है अमाइ गॉड्ट, ये बाइफरेण है पिमारीयों के दुकान दिल तो आपने देदिया है कहीं खिटनी ही देनी पड़े मेरे आखे बाइफरेण का फोम है अगरे ये अपका बाइफरेण है या यह अगरे कि यह तो मेरे पड़ासन का अस्बन है करी तो नाम को बोल किया है आई यू शूर इस इसकी अभी खबर यहते हुए हलो चोथी जी मुश्की टांगी जी आपको तो पता है कैसे-कैसे लोग आजाते अपने आपको प्रियांका जोपण है मैं स्चांद री जोपट came हम अपना डिस्काशन आगे बढते तो आम प्रियांका के बारे में बात करें अब प्रियांका की लव-लैजक के बारे में आप क्या बोलना चाहेंगी पहले रमन बवईजा फिर- akshay kumar और फिर शारु तो आपके क्या राय है इस बारे में क्या कहना चाहेंगे देखिए जब एक आर्टिस की जो कॉमिनेशन होती है तो फ्रेंशिप जब होती है तो एक दुसरे के साथ काफी घुल मिलके बात करते हैं क्योंकि उसको फिल्म में काम करना होता है तो यह पबलिक को दिखाने के कि गोसिप बना के लोग परोस्ते हैं तो इसमें हर आटिस्ट ऐसे होते हैं आपने तो देखा होगा तो इसमें मैं कोई बात नहीं बोलती हूं कि ठीक है वो हर्मन बवेजा के बार में तो मुझे पता है तो मैंने आपको पहले भी बोल चुकी हूं कि उनके साथ उनके कि लोग भोसिप बना लेते हैं तो ऐसा कुछ नहीं है तो प्रयांका की लाइफ में प्यार की रेखा है की नहीं है यह तो आने वाला वाक्ति बताएगा चलिए नमस्कार, नमस्कार, मैं कामिनी, अबला सास हूँ, मैंने आपना नाम बहुत सुना हुआ है, आपका नाम क्या है? आपकी परिशानी क्या है? घर में बहुत टिकती नहीं, मैंना अपना भविश है और अपनी बहुं का ना फूर जाने के लिए आई है, मेरी जीवन रेखा ना, बड़ी कटी चटी हुई सी है, अब तो आपको देखके ही लगता है कि आप चटी, मेरी बहु के ना लक्षन बिल्कुल अच्छे निया, क्या की आपकी बहु? एक दिन ना बहु कमरे की चाराब आ रहे थी, तुम्हारे पाओं भरी होने की खबर सुनकर मेरा सर भरी हो गया ये क्या बोल रहे हैं सासुमा शादी से पहले बेटे को बोला था पूत के पाउं पालने में देखे जाते हैं और बहू के पाउं पेड़ पालने में देखे जाते हैं अगर कोई भी कमी करो पेड़ पालने में तो बस वो कहीं न कहीं जरूर कोई न कोई गुल खिलाती है और वहीं हुआ छे महिने से मेरा बेटा दूसरे शहर में तो फिर कौन सी खुश खबरी है? खुश खबरी ये है कि हम बच्चे के मा बनने वाले हैं अरे पाउ भारी होने का मतलब भी मा बनना ही होता है हम जी सासु माजी, पर हम आप के बेटे के बच्चे के मा बनने वाले नहीं है तो फिर जरूर तुम उस्हरामखुर दुबे के बच्चे की मा बनने वाली होगी हे भगवान ये सुनने से पहले मेरे कान क्यों नहीं फट गए मैं धर्ती में समा क्यों नहीं गई जासे मा आप में जा उल्टा ही समझती है फिर उल्टी होने वाली बात करोगी तो आदमी उल्टा ही समझेगा ना फिर उल्टी बात किया अपने फिर किस के बच्चे की मा बनने वाली हो शारुख के बच्चे की मा शारुख वो टेलर मास्टिव जिसने मेरे सूट के कपड़ा बचा के अपनी बीवी का सूट सिल दिया था नहीं माँ जी वो टेलर मास्टर के बच्चे की मा बनने वाले नहीं है शारुख खान के बच्चे की मा बनने वाले हम फिल्म वाला शारुख खान हांजी शारुख खान हीरो उनके छे साल के बच्चे की मा बनने वाले हम फिल्म में है फिल्म में हांजी वो क्या है नामाची हमने न वटसग्रूप में अपना सेप्सी जा फोटो डाला था कास्टिंग ड्रेक्टर ने हमारी फोटो देकर हमें शारुख खान की मच्चे की मा का रूल ओफर किया हमने कबूल है कबूल है कबूल है बॉल दिया शारुख की फिल्म में काम कर रही है उसके इतने पुरे दिन आ गया हम जोतिश को अपना जीवन रेखा दिखाने गया थे जोतिश माराजी ने बोला जो आपकी कुंडली में दोस था ना वो हमारा बन दोस्त बन गया है और अब ना जिसकी भी भैस पानी में जाएगी ना चुलबली शर्मा जी आप उनकी भैस पानी से बाहर भी कालेंगे हाँ तुम सरो भैस ही ने का सकती हो पानी शाथ यहां जी हम अभी आप की बाते कर रहे थे वह क्या है ना आपको युमर बहुत लंबी है हमारे सासु मा से जद नहीं नहीं सासु मा से जद लंबी नहीं हमारे से जद लंबी है हाँ सुन रहा है आपको हाँ जी क्या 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 बोल रहें आप क्या हुआ तू गई भैस पानी में शारुक की नहीं हमारी तुमारी भैस पानी में गई कैसे कास्टिंग राइटर है ना उनका नामी शारुखान है और उनके ही शे सल के बच्चे की मा बनना था हमें और हमने वो रिल लाइफ अले शारुखान सोचके कबूल है कबूल है कबूल है बोल दिया अब ये शारुखान बोल रहे अब हमारी वाइद और हमारे बच्चे की रियल मा है गई भैस पानी में अब आपी बताईए ऐसी बहु के बारे में आप क्या कहेंगी चोती जी समाधान बताईए देखिये आपके प्रश्ण का एकी समाधान है आप अपने बहु के ऊपर शक करना चोड़ दीजे इससे आपके जीवन रेखा सीधी और सरल हो जाएंग जिस दिन मेरी बहु सीधी और सरल हो गई ना उस दिन से तो मैं शक करना छोड़ी दूँगी अच्छा बहुत बहुत धन्यवत मैं चलती हूँ जोती जी आपने बिल्कुल सही कहा शक एक ऐसी कड़ी है ना जो किसी भी रिष्टे में दरार ला देती है और साज बहु का मामला तो बहुत ही खतरनाक होता है बहुत ही बारीक होता ये रिष्टा खैर जोती जी आज के लिए बस इतना ही हम आगे अगले एपिसोड में उन किया रहा तो ही मिलावट का खैले शुरूर